उत्तरप्रदेश में चुनाव से पहले शुरू हुई दलबदल की राजनीति। क्या चुनाव से पहले उत्तरप्रदेश में कुछ और नेता छोड़ सकते हैं बीजेपी? पिछले तीन दिनों में तीन कैबिनेट मंत्री समेत ग्यारह विधायकों ने दिया इस्तीफा। जनता खुश है कहने वाले उत्तरप्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ क्या नहीं रख पाए अपने नेताओं को खुश, या इसके पीछे कुछ और कारण है? विधानसभा चुनाव से पहले उत्तरप्रदेश में सरकार चला रही बीजेपी में मची भगदड़ के बीच कितने नेताओं ने कहा पार्टी को अलविदा, करेंगे इसी पर चर्चा। आखिर किस वजह से बीजेपी छोड़ अन्य पार्टी से जुड़ रहे हैं नेता? चुनाव आयोग द्वारा चुनावों की तारीखों का ऐलान करना मानो उत्तरप्रदेश की भाजपा सरकार के लिए एक झटका साबित होता जा रहा है, क्योंकि तारीखों के ऐलान के बाद उत्तरप्रदेश की भाजपा सरकार से कई मंत्री और विधायकों ने इस्तीफा देना शुरू कर दिया। कहा जा रहा है कि बीजेपी से इस्तीफा अभी रुकने वाला नहीं है। आने वाले समय में कई और नेता भी बीजेपी छोड़ सपा का दामन थाम सकते हैं। लेकिन ऐसा क्यों और किस वजह से हो रहा है, आइए जानते हैं। बता दें, बीजेपी से इस्तीफा देने वालों में अधिकतर पिछड़े वर्ग से आने वाले नेता शामिल हैं। इन लोगों ने बीजेपी की सरकार पर दलितों और पिछड़ों के हितों की अनदेखी करने का आरोप लगाया है। इन नेताओं का साफ शब्दों में यह कहना है कि दो हज़ार सत्रह में उत्तरप्रदेश में भाजपा सरकार के आने के बाद भाजपा ने दलितों और पिछड़ों के हितों के लिए कोई कार्य नहीं किया। अगर ऐसा है तो इन पांच सालों में किसी भी नेता ने अपनी सरकार से इस विषय पर बात क्यों नहीं कही? क्या यह नेता अपने कार्यकाल के दौरान अपनी सरकार से इन विषयों पर बात करने से डर रहे थे? अब बात करते हैं अब तक बीजेपी के कितने विधायकों ने इस्तीफा दिया है और इन इस्तीफों का प्रभाव क्या पड़ेगा भाजपा सरकार पर। दरअसल इसकी शुरुआत तब हुई जब पार्टी ने प्रत्याशियों के टिकट पर चर्चा शुरू की। मंगलवार को दिल्ली में बीजेपी कोर कमेटी की बैठक शुरू हुई। बैठक के दौरान खबर आई कि यूपी में बीजेपी सौ से अधिक मौजूदा विधायकों के टिकट काट सकती है। इसके बाद यूपी सरकार में मंत्री रहे Swami Prasad Maurya ने इस्तीफा दे दिया। उनके इस्तीफा देते ही यूपी में इस्तीफे का दौर शुरू हो गया। एक के बाद एक तीन मंत्रियों समेत ग्यारह विधायकों ने अब तक इस्तीफा दे दिया है। स्वामी मौर्य के इस्तीफे के बाद बांदा के तिंदवारी विधानसभा सीट से विधायक ब्रजेश प्रताप ने त्यागपत्र दे दिया। इनके अलावा शाहजहांपुर की तिलहरी सीट से विधायक रोशनलाल वर्मा समेत कानपुर के बिलोहरी के विधायक भगवती प्रसाद सागर ने इस्तीफा दे दिया। Swami Prasad Maurya ने पद को इस्तीफा देने के बाद समाजवादी पार्टी का दामन थाम लिया है। वहीं बुधवार को भाजपा विधायक अवतार सिंह भड़ाना ने पार्टी छोड़ दी, लेकिन ये यहीं नहीं रुका। वन और पर्यावरण मंत्री दारा सिंह चौहान ने योगी कैबिनेट से इस्तीफा दिया।
उन्होंने इस्तीफे की वजह भी एक बताई, पिछड़ों, वंचितों, किसानों, दलितों और बेरोजगारों की उपेक्षा। उनका भी कहना था कि भाजपा सरकार ने पिछड़े वर्ग और दलितों के लिए कोई काम नहीं किया। बीजेपी से इस्तीफे का दौर गुरुवार को भी जारी रहा। फिरोजाबाद की शिकोहाबाद सीट से विधायक डॉक्टर मुकेश वर्मा ने पार्टी छोड़ दी। उनके इस्तीफे के कुछ देर बाद औरैया के विधुना विधानसभा से बीजेपी विधायक, लखीमपुर खीरी के विधायक बाल प्रसाद अवस्थी भी अखिलेश से मिलने उनके कार्यालय पहुंचे। इस बात से साफ साफ पता चलता है कि योगी सरकार उत्तरप्रदेश में रैलियों और अपने कामकाज को गिनवाने में इतना व्यस्त हो गई कि पार्टी अपने ही नेताओं को बांधे रहने में विफल हो गई। हालांकि पार्टी को छोड़ना कई नेताओं के लिए एक मुसीबत भी साबित हुआ। सरकार की तरफ से Swami Prasad Maurya के खिलाफ एक वारंट भी जारी किया गया, जिसका कनेक्शन सीधा सीधा दो हज़ार चौदह से है। हालांकि भारतीय जनता पार्टी का यह कहना है कि इन इस्तीफों से उत्तरप्रदेश की भाजपा सरकार को कोई फर्क नहीं पड़ेगा। पार्टी इसके बावजूद भी बड़े बहुमत के साथ उत्तरप्रदेश में एक बार फिर से अपनी सरकार बनाएगी। अब देखना यह रहेगा क्या बीजेपी के दावे सच होते हैं या फिर इस बार हमें उत्तरप्रदेश में एक बड़ा उलटफेर देखने को मिल सकता है। आपकी क्या राय है इस मुद्दे पर कमेंट कर जरूर बताएं। फिलहाल इस रिपोर्ट में बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल deshhit news को। धन्यवाद।